नमस्कार बच्चों, मैं संजीत और आज के इस वीडियो सीरीज में मैं बात करने जा रहा हूं क्लास टेन के इकोनॉमिक्स के पहले चैप्टर विकास के बारे में। तो बच्चों, मैं आप सबों को भरोसा दिलाना चाहूँगा कि यदि आप इस वीडियो को अंत तक वाकई में देख लेंगे तो अब परीक्षा में मैं उम्मीद करता हूं कि आपका इस चैप्टर से एक भी प्रश्न जो है वो छूटेगा नहीं। तो चलिए फटाफट हम लोग क्वेश्चंस को देखते हैं, समय को देखते हुए, है ना। तो विभिन्न श्रेणी के लोगों के विकास का जो लक्ष्य है वो कैसा हो सकता है? आप पढ़े होंगे कि अलग-अलग लोगों के विकास का लक्ष्य जो है ना वो भिन्न भिन्न होता है, हो सकता है, या फिर एक दूसरे के विरोधी भी हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, एक ग्रामीण, एक भूमिहीन ग्रामीण मजदूर के विकास का क्या-क्या लक्ष्य हो सकता है? मतलब आप कल्पना कीजिए कि आपके गांव में एक भूमिहीन ग्रामीण मजदूर है, है ना, तो उसके लिए विकास का क्या-क्या लक्ष्य हो सकता है? तो उस व्यक्ति के लिए विकास का लक्ष्य बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे काम करने के अधिक तीन, तीन नहीं होगा यहाँ पे, दिन होगा, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हो गया, ठीक है। काम करने के अधिक दिन और बेहतर मजदूरी। साथ ही साथ उसके लिए विकास का लक्ष्य क्या हो सकता है कि गांव के जो स्कूल है उनके बच्चों को क्या करे, बेहतर शिक्षा प्रदान करे, समाज में उनके साथ किसी भी प्रकार का सामाजिक भेदभाव ना हो और साथ ही साथ गांव में वे भी नेता के रूप में निर्वाचित हो सके। तो ये उस भूमिहीन ग्रामीण मजदूर के लिए विकास का लक्ष्य हो सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर हम लोग बढ़ते हैं। समय कम और ज़्यादा क्वेश्चन को कवर करना, यही मेरा टारगेट है, है ना। लोगों के लिए आय के अतिरिक्त और कौन-कौन से लक्ष्य हो सकते हैं? आप इकोनॉमिक्स के पहले चैप्टर में पढ़े होंगे कि वाकई में जो है वो आय जो है वो लोगों के विकास का एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है, लेकिन आय ही सब कुछ नहीं होता। आय के अलावा और क्या-क्या चीज़ें मायने रख मायने रखती है? तो समानता, स्वतंत्रता, सम्मानजनक व्यवहार और साथ ही साथ क्या होगा, सुरक्षा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो सरदार सरोवर बांध जो है वो नर्मदा नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा बचाओ आंदोलन किस कारण किस कारण से प्रारंभ, नहीं नहीं नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक है ठीक है सॉरी, नर्मदा बचाओ आंदोलन किस कारण से प्रारंभ किया गया था? तो नर्मदा बचाओ आंदोलन इसलिए स्टार्ट किया गया था क्योंकि बांध की ऊंचाई जो थी वो अधिक हो गई थी।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, देश के विकास के विषय में विभिन्न लोगों की धारणाएँ ब्लैंक स्पेस या परस्पर फिर ब्लैंक स्पेस हो सकती है। तो यहाँ पर पहला स्थान पे क्या भराएगा? भिन्न, यानी देश के विकास के विषय में विभिन्न लोगों की धारणाएँ भिन्न या परस्पर विरोधी हो सकती है, यानी यहाँ पे हम लोग भिन्न भरेंगे और यहाँ पर हम लोग विरोधी भरेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कम समय में हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। नेक्स्ट, जब हम भिन्न भिन्न चीज़ों की तुलना करते हैं, यानी जब हम अलग अलग चीज़ों की तुलना करते हैं तो उसमें ब्लैंक स्पेस और फिर ब्लैंक स्पेस दोनों हो सकते हैं। क्या क्या हो सकता है? तो उनमें समानताएँ भी हो सकती है और उनमें अंतर भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किसी देश की औसत आय को कैसे निकाली जाती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग बार बार देख देखेंगे। किसी देश की औसत आय को कैसे निकाली जाती है? तो देश की कुल आय को देश की कुल जनसंख्या से भाग देकर उस देश की औसत आय, एवरेज इनकम को निकाला जाता है। नेक्स्ट, औसत आय को और किस नाम से जाना जाता है? तो औसत आय को ही प्रति व्यक्ति आय के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बात जो जो बहुत इंपॉर्टेंट है उस पर मैं चर्चा कर दे रहा हूँ कि <clears throat> विश्व बैंक देशों का वर्गीकरण किस आधार पर करता है? तो विश्व बैंक देशों का वर्गीकरण वर्गीकरण सिर्फ प्रति व्यक्ति आय के आधार पर करता है, ठीक है। विश्व बैंक से ही संबंधित और सवाल, विश्व बैंक के अनुसार जिस देश की प्रति व्यक्ति आय यूएस डॉलर बारह हजार छप्पन प्रति वर्ष या उससे अधिक है, उसे किस देश की सूची में रखा गया है? तो जिस देश की प्रति व्यक्ति आय यूएस डॉलर बारह हजार छप्पन से ज़्यादा होता है या उतना होता है तो उसे विकसित देशों की सूची में रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बैंक के अनुसार जिस देश की प्रति व्यक्ति आय यूएस डॉलर नौ सौ पंचानवे या प्रति वर्ष या उससे अधिक है तो उसे किस देश की सूची में रखा गया है? तो निम्न आय वाले देश। याद रखिएगा, विकसित देश का स्केल कितना है? यूएस डॉलर बारह हजार छप्पन और यूएस डॉलर नौ सौ पंचानवे वाले को क्या माना गया है? निम्न आय वाला देश या फिर गरीब देश माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बैंक के अनुसार भारत जो है वो कैसा देश है? यानी विश्व बैंक के अनुसार हमारा देश भारत जो है वो कैसा है? तो भारत विकासशील देश है विश्व बैंक के आंकड़े के अनुसार, है ना।
नेक्स्ट, विश्व बैंक के अनुसार वर्ष 2017 में भारत की प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। विश्व बैंक के अनुसार वर्ष 2017 में भारत की प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? तो याद रखेंगे यूएस डॉलर 1820। इसीलिए दोनों के बीच में था, विकसित और गरीब के बीच में था भारत की प्रति व्यक्ति आय, इसलिए भारत को विकासशील अथवा मध्य आय वाला देश माना गया है। नेक्स्ट सवाल, प्रति व्यक्ति आय के अतिरिक्त देशों के वर्गीकरण का और कौन-कौन से मापदंड है? तो प्रति व्यक्ति आय के अलावा देशों का वर्गीकरण करने का आधार और क्या-क्या है? शिशु मृत्यु दर, साक्षरता दर, निवल उपस्थिति अनुपात, इन चीज़ों के आधार पर भी देशों का वर्गीकरण किया जाता है, यानी उस देश की विकास की स्थिति का आकलन किया जाता है। नेक्स्ट सवाल, किसी वर्ष में पैदा हुए 1000 जीवित बच्चों में से एक वर्ष की आयु से पहले मर जाने वाले बच्चों के अनुपात को क्या कहा जाता है? तो इसे शिशु मृत्यु दर कहा जाता है। ठीक है, याद रखेंगे, अच्छा क्वेश्चन है शिशु मृत्यु दर। नेक्स्ट, सात वर्ष और उससे अधिक, ध्यान देंगे, सात वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों में साक्षर जनसंख्या का अनुपात क्या कहलाता है? तो साक्षरता दर कहलाता है। यानी साक्षर कितने आयु के लोगों को माना गया है? सात वर्ष, यानी छः जनसंख्या की परिभाषा के अनुसार है ना, छः वर्ष का कोई बच्चा है, इंग्लिश बोल रहा है, इंग्लिश लिख सकता है, हिंदी लिख सकता है, हिंदी पढ़ सकता है, लेकिन उसे साक्षर नहीं माना जाएगा जब तक कि उसकी आयु सात वर्ष कम से कम ना हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट सवाल, चौदह तथा पंद्रह वर्ष की आयु के स्कूल जाने वाले कुल बच्चों की बच्चों की उस आयु वर्ग के कुल बच्चों के साथ प्रतिशत को क्या कहा जाता है? तो निवल उपस्थिति अनुपात कहा जाता है। किस राज्य की स्थिति शिशु मृत्यु दर, साक्षरता दर एवं निवल उपस्थिति अनुपात में सबसे बेहतर है? यानी किस राज्य की स्थिति शिशु मृत्यु दर में, साक्षरता दर में और निवल उपस्थिति अनुपात में सबसे बेहतर है? तो केरल का सबसे अच्छी स्थिति है। किस राज्य की स्थिति इसी प्रकार से शिशु मृत्यु दर में, साक्षरता दर में और निवल उपस्थिति अनुपात में सबसे खराब है? तो बिहार की स्थिति सबसे खराब है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल, यूएनडीपी देशों की तुलना किस आधार पर करती है? बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड बैंक वाला और यूएनडीपी वाला आप लोग याद रखोगे। ठीक है, यूएनडीपी देशों की तुलना किस आधार पर करती है? तो प्रति व्यक्ति आय, शैक्षिक स्तर और स्वास्थ्य की स्थिति, यानी इसका जो विकास मापने का जो तरीका है यूएनडीपी का, वो सबसे बेस्ट माना जाता है।
नेक्स्ट सवाल, मानव विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? तो मानव विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? तो यूएनडीपी ही प्रकाशित करती है, ठीक है। वर्ष 2017 के आंकड़े के अनुसार भारत का विश्व में मानव विकास सूचकांक यानी एचडीआई में कौन सा स्थान प्राप्त है? तो भारत का जो रैंकिंग है वो कितना है? 130 है। मानव विकास सूचकांक की सूची में किस पड़ोसी देश की स्थिति जो है वो भारत से बेहतर है? तो श्रीलंका की स्थिति जो है वो भारत से बेहतर है, याद रखिएगा। एनसीईआरटी में आपका ये क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट सवाल, हमने विश्व को अपने पूर्वजों से उत्तराधिकार में प्राप्त नहीं किया है, हमने इसे अपने बच्चों से उधार लिया है। स्टेटमेंट को पढ़िए, हमने विश्व को अपने पूर्वजों से उत्तराधिकार में प्राप्त नहीं किए हैं, बल्कि अपने आने वाली पीढ़ी से हम लोग इसको उधार लिए हैं। उपरोक्त कथन का संबंध किससे है? तो उपरोक्त कथन का संबंध जो है वो विकास की धारणीयता अथवा सतत पोषणीय विकास से है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जाता है, है ना सर? तो सामान्यतः किसी देश की विकास का आ, का आकलन जो है वो प्रति व्यक्ति आय के आधार पर किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखोगे। और ये सवाल भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है और ये आपके एनसीईआरटी बुक में भी दिया गया है ये क्वेश्चन, इसलिए इसको जरूर ध्यान दोगे। ये मैथमेटिकली कैलकुलेशन वाला सवाल है, लेकिन यहाँ डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता रहा हूँ कि मान लीजिए एक देश में चार परिवार है और इन परिवारों की प्रति व्यक्ति आय जो है वो पाँच हज़ार है। अगर तीन परिवारों की आय क्रमशः चार हज़ार, सात हज़ार और तीन हज़ार है तो चौथे परिवार की आय क्या होगा? तो चौथे परिवार की आय जो होगी वो छः हज़ार रुपया होगी। आप कैलकुलेशन करके देख लोगे। तो चलिए बच्चों, आज का ये पहला चैप्टर का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। यदि आपको वाकई में वीडियो पसंद आए तो इसके इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को देखने के बाद आप कमेंट पक्का कीजिएगा, ये मैं आपसे अपेक्षा रखता हूँ।